हाई दोस्तो मैं हो मंजीत और आज हम बनाने माले हैं वाशिंग मशीन के ड्रायर का धकन तो धकन बनाएंगे घर पर ही देशी जुगाड करके वह हमारी ड्रायर का धकन टूप चुका है तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं वाशिंग मशिन की ड्रायर का धकन बनाने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैंने पहले भी एक इस तरीके का जुगाड बनाया था जिसमें आप देख सकते हैं यह अंदर इसके गत्ता है और बाहर इसको मैंने टेपिंग कर रखी है तो यह कुछ महिने तक म मतलब अब यह टेमेज हो जुगा है तो इसको बनाने के लिए हमने लिया है कि यह बाल्टी का धकन जो की साइज के दोर पर मैं इसको लूंगा साइज के लिए तो यह मिर को आउट से यहां उपर उपर से जो यह आप देख सकते हैं इसको इसको पुट करना है तो हम इसको फटा फट कर लेते हैं पहले इसके लिए हमारे कुछ दिएगी यह आरी तो दोस्तों यह कटकर हमारा रेडी हो चुका है तो अभी इसको जो यहां से आप देख सकते हैं जो यहां से बुड़ा हुआ है इसको मैं होटगन की मदद से या गैस पर गरम करके सीधा करूँगा तो चलिए चलते हैं किचन में तो दोस्तों मैंने गैस पर इसको गरम करके सीधा करने की कोशिश की थी लेकिन हुआ नहीं तो मैंने अभी इसको फिलाल ऐसे कैसे ही छोड़ दिया है पर इसको देखा है दोस्तों उसमें ट्राइं करके वाशिंग मशीन में डाल कर तो यह सईव फिट आ रहा है और मैंने इस ब्लेड की मदद से इसको यहां से कट कर दिया तो चलिए वाशिंग मशीन के पास चलते हैं दोस्तों आगे हम वाशिंग मशीन के पास तो अभी मैं आपको इसमें डालकर दिखाऊंगा आपको पता ही होगा दोस्तों जो वाशिंग मशीन का जो यह ड्रायर होता है इस ड्रायर में हम कपड़े डालकर गिले कपड़े डालक तो देखिए दोस्तों यह इस तरीके से इसमें आ जाएगा और यह पूरा फिट आप देख सकते हैं दोस्तों बहुत अच्छे तरीके से और पूरा परफेक्ट साइज यह बना है और यह जो मैंने बीच में इसके गुरूज लगाया है यह इसको पकड़ने पकड़के निकाल कीजिए और बैल आइकन जुरूर प्रेस कर दीजिए ताकि नई वीडियो के अने वाली हर एक नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए धन्यवाद दोस्तों